प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपने चार दिन की अमरीका यास्रा पर पहुँच गए हैं। जब देर रात वो यहां वाशिंग्टिन डी सी में लैंड करें, तब यहां पर भारतिय समुदाई के लोग उनके स्वागत के लिए जिटे हुए थे। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर अमेरिका में रहने वाले भारतिय समुदाई के लोगों के बीच पहले जैसी ही दिवानगी दिखी। वक्त बदला, अमेरिका में ताज बदला, लेकिन प्रधान मंत्री मोधी को लेकर दिवानगी में रत्ती भर भी कमी नहीं आई। बारिश के बावजूद प्रधान मंत्री की एक जलक पाने के लिए भारतिय समुदाय के लोगों की भीड यहां घंटों पहले पहुंच चुकी थी। काफिला होटेल के लिए निकल पड़ा। एयरपोर्ट से बाहर सेकड़ों लोगों की भीड पीम मोधी के इंतजार में मोधी मोधी के नारे लगा रही थी। किलकारी मारते सुनाई पड़े। एयरपोर्ट से प्रदान मंत्री का काफिला होटेल पहुंचा। होटेल में भी पीम मोधी के स्वागत के लिए पहले से ही अधिकारी मौजूद थे। होटेल में करमचारियों से पीम मोधी ने हिंदी और गुजराती में भी बात की। से भी मिलेंगे। इसके अलावा क्वाट के नेताओं के शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने और संयुक्त राष्ट के 76 सत्र को संबोधित भी करेंगे। प्रधान मंत्री मोधी जी को इनवाइट किया है। एक बाइलेटरल समिट होगी जिसमें वान टू वान डिसकॉशन होगी और अफकोस क्वाट की समिट होगी। दोनों चीजों में बड़ा क्लेरली ये इंडिकेटिव है कि भारत और अमरीका दोनों साथ-साथ काम करेंगे। जिसमें से उनकी पांच बार जो मुलाकात रही है वो डेमोक्राटिक प्रेसिडेंस यानि की राश्ट्रपतियों के साथ रही है और दो मुलाकातें जब डॉनल्ड ट्रम्प यहां के राश्ट्रपती थे उनके साथ रही है। इस बार की मुलाकात जो बाइडन से हो रही है। जो बाइडन से प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की ये पहली मुलाकात होगी उनके राष्ट्रपती बनने के बाद। जो बाइडिल से प्रिधान मंत्री नरेंद्रु मोदी 2014 में जब वो वाईट करना।